तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल एमडी क्लासेस को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इम्पोर्टेंट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एमडी क्लास की यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आप सबको पता है कि बहुत सारे पेपर्स हैं जिसमें इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं, जो trigonometry सीरीज वाले क्वेश्चन, जैसे कि मान लीजिए sine twenty, sine forty into sine eighty बराबर क्या होगा, इसकी वैल्यू पूछता है। और इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन जो लगातार परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। तो इन सभी का एक मजबूत जोड़ मिल गया जिससे आप इस तरह के क्वेश्चन को विद इन टू सेकंड आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे और आप देख पाओगे कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो पूरी वीडियो काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण आप सभी के लिए, बहुत सारे इंपॉर्टेंट चलिए चीजें हैं इसमें, तो पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और साथ ही अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है एमडी क्लासेस को यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हर जगह आप एमडी क्लासेस को फॉलो अप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या है इस वीडियो में, कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ताकि हमारा जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा आसानी से लग जाए। चलिए सबसे पहले तो आपको कुछ फॉर्मूले बताते हैं। इस फॉर्मूले का यूज बहुत कम जगह होगा, कुछ जगह इस फॉर्मूले का यूज होगा, कुछ जगह आपको डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। बहुत सही सही आपको मैं बताता हूँ, सारी चीज़ें समझिएगा, नोट कर लीजिएगा, वीडियो को सेव कर लीजिएगा, शेयर करके रखिएगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आने लगे। अगर आपको कहीं भी इस तरीके का देखता है, सबसे फर्स्ट वाली चीज़ आती है, अगर आपको कहीं भी इस तरीके का दिखता है sine theta into sine sixty minus theta into sine sixty plus theta, तो उसकी जो वैल्यू आएगी one upon four sine three theta आएगी। समझ रहे हो कैसे ऐसे होगा ये वैल्यू, समझिएगा। जैसे मान लीजिए अगर थीटा को उसने कह दिया थर्टी, यहाँ भी क्या होगा थर्टी होगा और यहाँ क्या होगा नाइन्टी होगा। मान लीजिए यहाँ पे तो हमें वैल्यू पता, अगर यहाँ पे मान लीजिए फोर्टी कहता है तो यहाँ पे ट्वेंटी और यहाँ पे क्या होगा हंड्रेड होगा, यानी sine forty sine twenty sine hundred, तो हम इसको सीधे सीधे लिखेंगे one upon four sine three theta करके लिखेंगे। सेम यही चीज़ कॉस में भी अप्लाई होगी और सेम यही चीज़ टेन में भी अप्लाई होगी, खाली टेन वाले में वन अपान फोर हम लोग नहीं लगाते हैं। साइन और कॉस में one upon four sine theta, one upon four cos theta, ये पूरा का पूरा लगाएंगे अगर वो मल्टीप्लाई में चीज़ें दिया हुआ है, sine theta sine sixty minus theta sine sixty plus theta, लेकिन टेन वाले में हम लोग ये चीज़ें नहीं लगाते हैं। अब इस चीज़ को अगर आप लोगों ने नोट कर लिया हो तो बहुत अच्छा है, इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिए। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे इससे आने वाले जो क्वेश्चंस होते हैं जो परीक्षाओं में बार बार रिपीट होते हैं उसको मैं बताऊंगा, और एक और शानदार सा आपको तरीका बताऊंगा कि आपको जो हल्के क्वेश्चन है, जो छोटे क्वेश्चन है, उसके लिए आपको पेन ही ना उठाना पड़े, उसके लिए आप तुरंत ही क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। पहले तो एक बड़ा ध्यान से ये तरीका समझिएगा कि वन अपान फोर मैंने कहा है सिर्फ और सिर्फ साइन और कॉस में होता है, टेन में ये चीज़ नहीं होता वन अपान फोर वाला, ठीक है, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। चलिए अब कुछ क्वेश्चन पे आते हैं, जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी को स्क्रीन पे दिखाई देता है। क्वेश्चन क्या कहता है सुनिएगा, साइन ट्वेंटी, साइन फोर्टी और साइन एट्टी, ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है। आपके माइंड में तुरंत क्या आएगा, यार ये तो थीटा है, अगर हम थीटा को ट्वेंटी मान लें तो ये सिक्सटी माइनस ट्वेंटी है कि नहीं है, और ये सिक्सटी प्लस ट्वेंटी है कि नहीं है, समझ में आया? यानी ये थीटा हो गया, वो सिक्सटी माइनस थीटा हो गया, ये सिक्सटी प्लस थीटा हो गया, तो वैल्यू होगी one upon four sine three theta, यानी कि one upon four sine three का थ्री और थीटा की वैल्यू हमने लिया था ट्वेंटी, ट्वेंटी को ही हमने थीटा माना था, और साइन सिक्सटी हो जाएगा ये, और साइन सिक्सटी की वैल्यू आपको पता है रूट थ्री बाई टू होता है, तो ये रूट थ्री बाई एट इसका सही आंसर आएगा। इतनी बात तो मैक्सिमम बच्चों को यहाँ पे पता होगी, ठीक है। दूसरा जो तरीका है, जो हम लोग का बहुत बेहतरीन तरीका है, जो इस तरीके के छोटे क्वेश्चन में बहुत तेजी से लगता है कि आपको खोजना यार कौन सा टर्म यहाँ पे मिसिंग है। जैसे कि आपने देखा यार ट्वेंटी है, फोर्टी है, सिक्सटी, एट्टी है, बीच का सिक्सटी तो गायब ही है, यानी सिक्सटी वाला गायब है, तो सिक्सटी वाले टर्म की वैल्यू क्या होती है, root three by two into one upon four, आप बाहर लगा दो। समझ में आया क्वेश्चन? तो हमें क्या समझना, हमें इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है और हमें ये खोजना है कौन सा टर्म यहाँ पे मिसिंग है। जो टर्म मिसिंग है वही टर्म की वैल्यू रख दो, वन अपॉन फोर आगे रख लो। जैसे कि मान लो अगर इसी क्वेश्चन में आपसे कहता भैया ये साइन साइन ट्वेंटी को कहता कि cos twenty, cos forty and cos eighty है, तो तुरंत आपके माइंड में आता है यार कॉस सिक्सटी तो यहाँ से गायब है और कॉस सिक्सटी वैल्यू होती है वन बाई टू, हम आगे भी वन बाई फोर रख देंगे तो वन बाई एट हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आया इस क्वेश्चन के लिए? तो अगर इस तरीके के क्वेश्चन आपके दोबारा परीक्षाओं में दिखेंगे तो उस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर लोगे कि नहीं कर लोगे? बिल्कुल कर लोगे ना। अब आते हैं और अच्छे क्वेश्चन पे, लेवल धीरे धीरे बढ़ाएंगे, हर तरह से हम लोग क्वेश्चन को देखेंगे। बात करते हैं इसके बाद आने वाले क्वेश्चन का क्या हमारा क्या कहता है क्वेश्चन, समझिएगा। Cos twelve, cos twenty four, cos thirty six, forty eight, sixty, seventy two, eighty four. बड़ा लंबा हमें दिख रहा है, लेकिन हमें कुछ नहीं करना, हमें तो सिर्फ तीन चीजें खोजनी है। पहले थीटा सिक्सटी में प्लस कर दो उतना आना चाहिए और सिक्सटी में माइनस कर दो उतना आना चाहिए। ये बात समझ में आ रही है? चलो हमने सबसे छोटे टर्म को अगर मान लिया थीटा, हमने क्या किया, सबसे छोटा जो टर्म है उसको हमने मान लिया थीटा है। इतनी बात समझ में आ गई सभी को? अच्छा, इस थीटा में सिक्सटी प्लस करोगे तो कितना आएगा, बहत्तर आ जाएगा ना, यानी ये क्या लिखा हुआ आपका सिक्सटी प्लस थीटा लिखा हुआ है। सिक्सटी में से यही ट्वेल्व माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी एट आएगा, तो ये आपका सिक्सटी माइनस लिखा हुआ है। यानी हमें तो थीटा की वैल्यू तो पता चल गई, ये थीटा है, ये सिक्सटी प्लस थीटा है और ये सिक्सटी माइनस थीटा, यानी यहाँ तीनों को लेके वन अपॉन फोर कॉस लिया है तो कॉस थ्री थीटा यहाँ की वैल्यू आ जाएगी। और थीटा की वैल्यू यहाँ पे हमें पता है कि हमने बारह माना था, हमने क्या माना था, थीटा की वैल्यू बारह माना था, तो one upon four cos three into बारह यानी one upon four cos thirty six आएगा यहाँ से। क्लियर है? अब हम अगला टर्म लेंगे और अगला लेंगे चौबीस को हम लोग मान लें फाइव, ठीक है, चौबीस को हमने मान लिया फाइव, तो थर्टी सिक्स क्या है, सिक्सटी में से फाइव माइनस कर दो थर्टी सिक्स हो गया, और सिक्सटी में फाइव माइनस कर दो, फाइव प्लस कर दो तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, सिक्सटी फोर आ गया। ये भी क्या होगा, one upon four cos three theta यानी थ्री इंटू ट्वेंटी फोर यानी one upon four cos seventy two आएगा। और बच्चा हमारे पास कॉस सिक्सटी अलग से जिसकी वैल्यू होती है वन बाई टू।
तो हमारा इतना आंसर आएगा। आपको क्वेश्चन देखो अभी वैसे तो आप थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। मैं ऐसे बता देता हूँ आपको कि थर्टी सिक्स जो होता है वो होता है root five plus one by four और ये होता है root five minus one by four. लेकिन अगर क्वेश्चन में ऐसा आ जाएगा लेंदी तो आपको वहां पे दिया रहेगा, इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हो। मेन मोटो हम लोग का ये था यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कराने का, आपको बताने का कि हमें जो चीज़ें खोजना है वो sixty, sixty minus theta, sixty plus theta, five, five minus theta, five plus theta, ऐसा हम लोग को क्वेश्चन ये खोजना है, ठीक है। चलो भैया अगले क्वेश्चन में बात करते हो, देखते हैं यार अगला क्वेश्चन हमसे क्या कहता है, जो काफी इंपॉर्टेंट भी है, बड़ा आसान सा भी है, समझिएगा। Sine twenty, sine hundred, sine one forty और साइन सिक्सटी ये हमें वैल्यू दिया है। सबसे पहले तो साइन सिक्सटी को अलग ही कर दो क्योंकि इसकी वैल्यू तो हमें ऑलरेडी पता है root three by four, root three by two इसकी वैल्यू तो हमें ऑलरेडी पता है, इससे हमें कोई मतलब ही नहीं है। सीधी सी बात आपको समझ आ रही है कि हाँ यार हमें इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमें इसकी ऑलरेडी वैल्यू पता है बड़े आराम से। चलो अब हमें यार देखना है कि अगर हम ट्वेंटी को थीटा मान लेंगे तो यार ये तो सिक्सटी प्लस थीटा तो है ही नहीं, क्योंकि सिक्सटी में ट्वेंटी प्लस करोगे तो एट्टी आएगा और ना ही ये सिक्सटी माइनस थीटा है, ये मामला तो हमारा गड़बड़ हो जा रहा है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसे कुछ ना कुछ बनाना पड़ेगा, उसके लिए थोड़ा सा दिमाग में आइडिया करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको कभी वो चीज़ें नहीं बताऊंगा जो एग्जाम में नहीं आएगा, मैं आपको वो सारी की सारी पॉसिबिलिटी बता दूंगा जो एग्जाम में आ सकता है और आपसे परीक्षा पूछा जाता है। बिल्कुल आपको भ्रम में नहीं रखना कि आप वही चीज़ रट के जाओ और क्वेश्चन इस तरीके का आ जाओ तो सिक्सटी सिक्सटी प्लस आप खोजते रह जाओ। अच्छा ये बताओ यार हंड्रेड को आप लोग वन एट्टी माइनस एट्टी लिख सकते हो, ये हंड्रेड को हम लोग लिख सकते हैं वन एट्टी माइनस एट्टी, आप कहोगे सर बिल्कुल लिख सकते हैं। वन फोर्टी को क्या लिख सकते हो, वन एट्टी माइनस फोर्टी लिख सकते हो, आप कहोगे सर बिल्कुल लिख सकते हो। साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा, साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा, और यहाँ पे साइन ट्वेंटी लिखा हुआ है। बोलो मजा आया कि नहीं आया? आ गया ना। अब ये थीटा हो गया, ये सिक्सटी प्लस थीटा हो गया, ये सिक्सटी माइनस थीटा हो गया कि नहीं हो गया? जल्दी से बोलो हाँ सर मजा आ गया। इसकी वैल्यू होगी one upon four sine three theta, यानी थ्री इंटू ट्वेंटी यानी साइन सिक्सटी, जिसकी value root three by two होगी, रूट थ्री बाई टू यहाँ भी होगी तो रूट थ्री का रूट थ्री ऊपर हो जाएगा खाली थ्री, दो दूनी चार तिया बारह, आप यहाँ करोगे बारह, चार दूनी आठ दूनी सोलह, अच्छा चार दूनी आठ दूनी सोलह, तो तीन बटे सोलह आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। बोलो समझ में आया? यानी अगर कहीं क्वेश्चन में theta sixty minus theta sixty plus theta नहीं बनना है, ऐसा बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि आपको वही आ जाए क्वेश्चन और आप आराम से कर पाओ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। लेकिन कहो बहुत सारे क्वेश्चन आपको होगा जो बनेगा ही नहीं और आपको किसी तरीके से उस क्वेश्चन में जाके बनाना पड़ेगा जिससे क्वेश्चन आपका बड़े आसानी से सॉल्व हो जाए। क्लियर है? चलो भैया एक और क्वेश्चन में देखते हैं, बड़ा मजेदार सा ये क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसकी वैल्यू आपसे पूछी गई थी यार, इसकी वैल्यू क्या होगी। क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि क्वेश्चन में इसको सॉल्व कैसे करेंगे। हमें बहुत आस, आसान सा ये क्वेश्चन है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है, खाली आपको सोचना है कि यार हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको बार बार देखने को नहीं मिलते हैं। ठीक है, चलिए अब हमें कुछ चीज़ें यहाँ पे ये देखनी है कि अगर हम देखेंगे इसका और प्लस इसका सम कर दे, यानी फोर्टी प्लस टू एक्स, और फिफ्टी माइनस टू एक्स का अगर हम लोग सम कर दें तो ये तो सम नाइन्टी आ जा रहा है। बोलो भाई समझ में आया कि नहीं आया? अगर हम इसका और इसका सम कर दें ये तो सम नाइन्टी आ जा रहा है। अगर सम नाइन्टी आ गया यानी ये पैंतालीस होगा, ये पैंतालीस होगा, पैंतालीस की value one upon two one upon two होता है, स्क्वायर लगा है तो वन अपान रूट टू का square plus one upon root two का स्क्वायर बराबर आ जाएगा one upon two plus one upon two बराबर वन आ जाएगा। बोलो हाँ सर जी बात समझ में आ गई। क्या समझ में आया कि अगर ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तुरंत आपको सोचना यार ये तो बीच दोनों जोड़ने को नब्बे आ जा रहा है, अगर दोनों जोड़ने पे नब्बे आ जा रहा है तो ये हमारा तो बड़ा आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, यानी ये भी पैंतालीस होगा वो भी पैंतालीस होगा क्योंकि दोनों ही साइन है। क्लियर है? कुछ मजा आया कि नहीं आया? चीजें समझ आई कि नहीं आई? बिल्कुल आ गई ना। आसान से क्वेश्चन था, इजी से क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन था। एक और सीरीज वाला क्वेश्चन जल्दी से ले लेते हैं। कॉस सिक्सटी को चलो जल्दी से किनारे कर दो क्योंकि हमें तो इसकी वैल्यू ऑलरेडी पता है। क्या होता है भैया कॉस सिक्सटी की वैल्यू? सभी लोग जोरदार तरीके से बता दो भैया, cos sixty value one by two होता है। बीस, चालीस और साठ, छोड़ो अभी तो साठ हटाओ आप लोग, अभी तो साठ को हम लोग किनारे करते मान लेते हैं हमें दिया ही नहीं है। मैं आपको बेहतरीन तरीका बताता हूँ, मान लो हमें दिया नहीं है, हम इसको पहले से ही वैल्यू रख देते हैं और वन बाई टू हम आगे रख लेते हैं और हम मान लेते हैं हमारे पास यही तीनों चीजें दिया हुआ है, बीस, चालीस और अस्सी। यार मिसिंग क्या है? आप कहोगे सर मिसिंग है साठ वाला। साठ की वैल्यू क्या होती है? वन अपान टू और वन अपान फोर हम लोग कॉस में लगाते ही लगाते हैं। बोलो भैया तुरंत आंसर आया कि नहीं आया? मजा आया कि नहीं आया? वो वैल्यू भी आपको याद रखनी है, theta sixty minus theta sixty plus theta, वो भी याद रखनी है। वो बड़े बड़े क्वेश्चन में काम आएगा जहां पे हमारा कोई और चीजें नहीं लग पाएंगी। लेकिन अगर ऐसे ऐसे छोटे मोटे हल्के फुल्के बाबू वाले क्वेश्चन आ गए तो तुरंत लगा दोगे नहीं लगा दोगे? जल्दी से बता दो, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल आसानी तरीके से हो जाएगा ना। और बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये और हमेशा परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। जैसे कि इसमें rrb je का आप देखोगे पेपर में तो लगातार ऐसे क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं और आप इसको नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये था सीरीज के क्वेश्चन आप सभी के लिए। कम ही क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए लेकिन सारे के सारे क्वालिटी क्वेश्चन थे। इसको आपको दिमाग में रखना है कि साइन दिया है तो वन अपान फोर होगा, कॉस दिया तो वन अपान फोर करके थ्री थीटा करेंगे, लेकिन टेन में वो चीजें नहीं होंगी। तो चलिए हम लोग वीडियो खत्म करते हैं। Thank you so much पूरी वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को शेयर करिए। साथ ही साथ आपको बता दें कि हम लोग लगातार बहुत सारे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक्स उसको क्लियर कर रहे हैं। वो सारे के सारे टॉपिक्स आप लोग देख सकते हो जो आपकी परीक्षाओं के बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पूरे टॉपिक्स को जरूर देखिएगा। और हम लोग डेली सुबह सात बजे एक नए नए क्वेश्चंस लेके आते हैं। जैसे कि आपको पता है कल सुबह सात बजे जो आपके लिए खेल से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो लेके आने वाले हैं। तो सुबह सात बजे वाली वीडियो आप लोग जरूर देखा करिए। सात आठ बजे के बीच वीडियो अपलोड हो जाती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। बारह दिनों का क्रैश कोर्स rrb je के लिए स्टार्ट हो गया है। एनटीपीसी के लिए जल्दी हम लोग बड़ी खबर लेकर आने वाले हैं, उसका भी आप लोग वेट करिए। इसके लिए बेल आइकॉन पे क्लिक करे रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले रहिएगा तो आपको आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। Thank you so much मेरे प्यारे बच्चों, thank you.
तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल MD Classes को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इम्पोर्टेंट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए।